नमस्ते साथियो मैं सुरेच छेतरी आप लोग सभी को फार्मिंग इंडिया इटूब चैनल पे स्वागत करता हूँ साथियो इन ओरिजिनल देशी चूजो का ये 19 नंबर दिन है और ये साम का समय है और अभी मैं इन चूजो को दाना पानी देने वाला हूँ और उसके साथ चाथ 19 नंबर दिन के साम के समय में मैं इन चूजो को एक मैडिसिन भी देने वाला हूँ तो प्लीज आप लोग ये वीडियो पूरे लास तक ध्यान ची देखना साथ यहाँ आप लोग देख सकते हैं इन चूजो को मैंने जिन बरतनों में दाना देके रखा हुआ था सभी बरतनों में अभी थोड़ी-थोड़ी मात्रा में दाना है और इस दाना के साथ इन चूजो ने भूशी भी मिक्स कर दिया है तो अगर मैं इसे यहां फेक देता हूँ तो दाना वेस्ट हो जाएगा तो मैं एक काम कर देता हूँ जिन भी बरतनों में भूसी मिक्स करके रखा हुआ है दाना तो उन सभी बरतनों के दाना में एक बरतनों में इकठा कर देता हूँ और बाकी बरतन में मैं फ्रेस दाना इन चूजो को खाने के लिए देता हूँ मैं अभी इस बूडिंग रूम के चूजो को पांच बरतनों में दाना खाने के लिए दे रहा हूँ तो अभी मैंने एक काम किया है, मैंने एक बर्तन में भूसी मिक्स किया हुआ दाना रखा हुआ है और बाकी के चार बर्तनों में फ्रेस दाना खाने के लिए दे रहा हूँ और 19 नमबर दिन के साम के समय में भी मैं इन चूजो को देशी मुर्गियों के लिए जो इस्टाटर फीड आता है वही खाने के लिए दे रहा हूँ मैंने इस बूरिंग रूम के चूजो को फीट खाने के लिए दिया है अब मैं इस बूरिंग रूम के चूजो को भी फीट खाने के लिए दिया है अब मैं इन चूजो को मैडिसिन मिलाया हुआ पानी भी पीने के लिए दियता हूँ तो 19 नमबर दिन के साम के समय में मैं इन चूजो को जो मैडसिन देने वाला हूँ उसका नाम है केल्सी केर केल्सियम आप लोग देख सकते हैं ये मैडसिन मैं इन चूजो को 17 नमबर दिन से दिन में एक बार साम के समय में पानी में मिला कर दे रहा हूँ मैंने ये मैडेशिन पानी में अच्छे से मिला दिया है अब मैं इसे चूजो को खाने के लिए देता हूँ और आप लोग देख सकते हैं मैंने अभी दोनों बूडिंग रूम के चूजो को ही फीड और मैडेशिन मिला हुआ पानी पीने के लिए दे दिया है और इसी वीडियो के साथ इन ओरिजिनल देशी चूजों का 19 नमबर दिन भी कम्प्लीट हो जाता है